This news is co-sponsored by आराध्या ज्वेलर्स अब सोना खरिदे आसान किष्टो में 100% pure ज्वेलरी हमारा पता शार्दा चौक गनेश नगर नंदनवन नाकपूर नाकपूर के कलमदा में कफूर के रहा उसके खिलाब जो है फिलाल आंदलन चर रहा है आप सुन रहे हैं कि आंदार के खिलाब जो है ये खिलाल आवाज जो है ये नारे जो बुलन के दर है नितिन पिवार हमार पार मोजुद है कल जो हाथसा हुआ है उसके पर क्या कहोगे जिस तरह से मंतरा ने जो नितिन गड़करी के दिवेंस आता है उसमें तब रहा हाथसा हो जाता है क्या होगे आदरनी है केंतरी मंतरी ओड़करी के हम से जाने वाज गड़करी साहब के शाहर इस प्रकार से बढ़ा गुना लोगों के जान का धोका होना ये दुरभाग्ये पून है और इसमें इस्थानी विधायक खोपड़े साहब की जो जीडी सील कमपनी है उससे मिली भगत है और ह इसमें के दारों को ब्लैक्लिस्टेट करना चाहिए जिन राजनेता होगा उनको प्रतिक्षा प्रतिरक्षन है उनके उपर भी कारवाई की जाने जाहिए इसी में के राज्य सरकार से गुजारिश करता हूं सहिंन है साब शुक्सी क्योंब किन अब गड़त ऑना यहां है वहाँपर की जो इन इनkaरा काम cioè से से घुशो भीषे संद्व का काम हो रहा है उसमें बिली भगत जो अधिकारी है उसको ब्लैक लिश में डालना चाहिए और जो यहां पर जो नेता और जो बीजेपी की कुछ नेता है उसमें सम्मिलित है आएसे नेता हो पर भी धान देना चाहिए मुद्दो ठाकरेजी से माननिये मुख्य उंतरी चे निमेदन करेंगे किसमें एसाइटी बठाल कर जाज करना चाहिए और जो दोशी हैं उनको कट घरे में लाकर उनको साजा दिरना चाहिए इसमें जो वर्तमान में जो नेता है यहां पर जो विकास फुरूज आपने आपको कहते हैं उन लोगों की मिली भगत है मुझे ऐसा लगता है और यह मिली भगत होने से जो डेडलाइन होने के बहुजूद भी जो काम पूरा नहीं हो रहा है और फिर भी उनको तारीक बढ़ाते जा रहे हैं तो उसमें जो कॉंटक्टर को बेनिफिट मिल रहा है इसमें दोना आपस में मिली जुली जो बात कर खाने की निती हो सकती है इसलिए शिवसंच की हमारी मांग रहेगी कि siit निताल कर पर शिवसंच का रहे है आप देग देख सकते हैं नाइप बै यह आंदलन कर रहे है बाकाइदा वास्ते पे शुशना है हाला कि महाविकास आगरी आंदलंग करने वालते लेकिन फिलाल अलग अलग पाइटियर जो है इस निर्मान धिन जो पूल गिरा है उनके खिलाव जो है आदलंग कर रहे हैं यह दिखाता है कि किस तरह से नापपूर में काम हो रहा है इति 2014 से इस पारडी कलमना पूलिया का जो है मानिये पंतप्रदान नरेंदर जी मोधी के हातों जो है इसका भूमी पूजन हुआ था और 2019 में इसकी डेड़ लाइन थी 2021 तो छोड़ी है 2021 लग गया है और यह काम आज भी आदा अधूरा है और आपने देखा कि पिछले राप को यह जो पुलिया है वो गिल गया है यह पूरा जो है लापरवाई का एक नमूना है मानिये नितिंजी गरकरी दूसरी बार इस नाकपूर से सांसद है और मानिये नि लगी हो उसके बावजूर इस सार का जो समतल विकास नहीं हो रहा और आज भूनी पूजन होने के पहले यह पूल अगर गिर जाता है तो यह काफी दूगदाई बात है इसका हमने जो है इस जो पूल जो गिरा है इसका अला आडिट हम लोग चाहते है और इस इसमें जो भी सांचेती की कंपणी है और आपको पता है संचेती कौन है जो है इसमें जो है पूरा काम लारा है और बूल गिर चुका है शीता जाकता उदारान है तो निश्चित खरीद नहों आपको ताजी फल या फिर देश के किसी जगह पर करना हो फलोका व्यापार थोक फलोक का मिलने का एक मात्रस्थान तो आईए शौकत अलियांड ब्रदर्स फ्रूट मर्चंड गार्डन पैकेजिंग हमारे यहां ताजी फलोक की व्यापार समित बागवानी खरीद कर फलोका उत्पादन किया जाता है इसी के साथ ताजी फलोका देश के हर शहर में ठोक व्यापार हमारे यहां किया जाता है हमारा पता भाजी मंडी, काम्ठी और ओफिस का पता कलमना मार्केट नाकपुर अधिक जानकारी है तू संपर्ग करे मुदसर भाई 9518351581 शौकतली 8668594218 या 9372424481